नमस्कार स्वागत आपका जनसत्य नियूज में और आपके साथ में फरहास दीकिए तो सबसे पहले बात करते हैं श्री राम भक्तों की जिनके लिए एक बड़ी खबर है आयोध्य में श्री राम जन भूमी तीर्थ शेत्र नियास की शनिवा को दूसरी बैठक होगी जिसमें राम मंदर के भूमी पूजन का मुहरत निकाला जाएगा बैठक में ट्रस्ट की भवन निर्मान समीती के प्रमुक नपेंद्र मिश्रा भी शामिन होगे बैठक की एजेंडे में मंदर के आकार के मुताबिक मौडल में बदला निर्मान की इंतजाम लागत और लागत में होने वाले खर्च पर भी चर्चा की जानी है बताय जा रहा है कि हनुमान जेंती अफिर अक्षेत रित्या के मुहरत में से किसी एक पर विचार किया जा सकता है इससे पहले भवन निर्मान समीती 28 और 29 परवरी को निर्पेंद्र मिश्टा की अध्यक्षता में बैठक कर राम लला मंदिर के भवन निर्मान की सभी बिंदू पर विचार करेगी बतादे कि शिराम जन्भूमी तीर्थ शेत्र के अध्यक्ष महंत निर्ते गोपाल दास ने हाल ही में कहा था कि मंदिर निर्मान से पहले सिर्फ भूमी पूजन होगा शिलान नियास का कारिक्रम नहीं होगा महंत के मुताबिक साल 1992 में शिलान नियास हो चुका है ऐसे में बार-बार शिलान नियास नहीं हो सकता उन्होंने कहा कि भूमी पूजन में पुर्धान मंती नरेंद्र मोदी को आमन्फित किया गया है और तलब है कि कुछ दिन पहले ही महंत नियास गोपाल दास की अगवाई में ट्रस्ट के सदस्यों ने पुर्धान मंती नरेंद्र मोदी से मुलकात की थी और देश की राजधानी में पिछले चार दिनों से जारी हिंसा भले ही थम गई हो लेकिन अभी भी डर का महौल बना हुआ है महीं दिल्ली हिंसा में मढ़ने वालों का अकड़ा और बढ़कर 32 तक जा पहुचा है पुलिस और सुरक्षा बल लकातार हिंसा प्रभावी तिलाकों में फ्लैग मार्च कर लोगों से शांती बनाये रखने की अपील कर रहे हैं दिल्ली हिंसा को लेकर केंदर और राजिस सरकार भी एक्षिन में हैं कल ही रास्ति सुरक्षा सलाकार अजी डोबाल ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोडी के निर्देश पर दिल्ली की सरकों पर उतर कर लोगों से बात की और उन्हें भरोसा दिलाया कि वो सुरक्षित है और जल्द ही कई गिरफतारिया भी की जाएंगी दिली इंसा मामले में कॉंग्रिस का एक परतिनीधी मंडल रास्टपती रामनात कोविन से मिलने पहुचा एस परतिनीधी मंडल में सोनिया गांधी प्रयंका गांधी वाद्रा मन्मौहन सिंग आनन शर्मा रंदीब और रास्टपती कोविन को कॉंग्रिस की तरफ से मेमरेंडम दिया गया जिसमें हिंसा के आरोफियों के खिलाफ कारवाई की मांग के साथ ही पेड़ितों को मदद मुहया करानी की भी मांग की गई इससे पहले कॉंग्रिस ने दिलिहाई कोट के जस्टिस एस मोली धर के अचानक तबादले पर भी सवाल उठाएं प्रयंका गांधी ने आरोफ लगाते हुए कहा कि आधिरात में जस्टिस मोली धर के तबादले से हैरानी हुई सरकार नियाय का मुँब बंद करना चाहती है और वहीं समाजवादी पार्टी के सांसद आजम खान उनकी पतनी तन्जीन पातिमा और बेटे अब्दुल्ला आजम खान को कल कोट में पेश कर उन्हें रामपूर जेल भीजा गया था बताय जा रहा है कि खान परिवार को सिधापूर जेल में शिफ्ट किया गया दरसल रामपूर के एस्पी ने अदालत से अपील करते हुए कहा था कि आजम और उनके परिवार को रामपूर जेल में रखने से कानून व्यवस्था भी गर सकती है आपको बता दे कि उत्रपरदेश सरकार ने पिछले साल कई मामलों में आजम खान और उनके परिवार के खिलाफ केस दर्च कराएं थे इन में ज्यादातर मामले भूमी अदिगरान, चोरी और रिश्वत खोरी से जुड़े हैं कई बार सम्मन भेजे जाने के बावजूद आजम खान कोट में पेश नहीं हो रहें थे जिसके बाद अदालत ने उनकी संपत्ती कुर करने के आदेश दिये कोट ने पुलिस को 17 मार्ज से पहले आजम खान को पेश करने का आदेश दिया था बुदवार को एस्पी सांसाद उनकी पत्नी और बेटे को अदालत में पेश करने के बाद दो मार्च तक के लिए जेल भीज दिया गया अब दो मार्च को ही इस मामले पर अगली सुनवाई होगी और एरिडिया ने भार्टियों को एक बाद फिर से दिल जीतिया है सरकारी एलाइंस में जपान में डायमेंट प्रिंसे स्कूल जहाज पर फसे 119 भार्टियों और पांच विदेशी नागरीकों को सुरक्षित निकाल लिया है गुरुआर को एर इंडिया सभी नागरिकों को लेकर दिल्ली एरपोर्ट पर उत्रा जिसकी जानकारी विदेश मंत्री एस जैशंकर ने दी इससे ठीक पहले भारती सेनका विमान C-17 ग्लोब मास्टर चीन से लगभाग 112 भारतियों और 36 विदेशी नागरिकों को लेकर सुबाद 6 बच कर 30 मिनट पर दिल्ली एरपोर्ट पर लेंड कर गया तमाम यात्यों ने इसके लिए एर इंडिया को धनिवाद दिया साथी विदेश मंती जैशंकर ने भी सरकारी एलाइंस का धनिवाद दिया जानकारी के मताविक सभी यात्यों को एरपोर्ट से सीधे इंडो तिबद बॉर्डर पुलिस के छावला के स्वास्तिक केंडर में लिया जाएगा इन सभी आत्मों को 14 दिन की जांच के बाद घर जाने की इजाज़त दी जाएगी आपको बता दे की चीन में कोरोना वाइरस के प्रकॉप से अब तक 2600 लोगों से ज्यादा लोगों की जाने जा चुकी हैं जबकि रोजाना सैक्डू नए मामले सामने आ रहे ह कि अब तक कोरोना वाइरस से असी हजार से ज्यादा लोग प्रभावित हो चुके हैं तो फिल्हाल इस बुलेटिन में इतना ही खबरों का सफ़ा रहेगा जारी देखते रहे जहन सत्य न्यूस नमस्कार